हाई गाईज वेलकम तो मैं यूटूब चैनल लोजिकल फेंटासी ट्रिक मैं इस वीडियो में आज बात करने वाला हूं टीम कॉंपरीजन पिच रिपोर्ट टीम स्ट्रेंथ टीम वीकनेस प्लेइंग एलेवेंग टीम स्ट्रक्चर प्लेयर रिसेंट पर्फॉर्मेंस प्ले आई पेल ट्वेंटी ट्वेंटी टू का नेक्स्ट मैच यानि नाइन्थ मैच गाईज वह मुंबई इंडियन्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच में होने वाला है दीवाई पार्टील स्टेडियम में दो अपरील को साड़े साथ बजे खेला जाएगा गाईज जानेंगे इस वीडियो में एवरिटिंग अबाउट पिछ रिपोर्ट डिसेंट मैच इन दिस पिच एंड दोनों मैच के विकेट फॉल्स के बारे में और सबसे इंपॉर्ट आफिन बाउंस करते रहते अच्छी खासे अगर बात करें यहां पर स्कॉरिंग करें तो यहां पर ऐस एंड मैच हो चुके हैं जिसमें dois म मैच के बारे में थोड़ा सा तो यहां पर जो पहलो मैच हुआ था गाइस जो हुआ था यहां पर र시 बी और पन्जाब किंग्स के बीचमें जिसमें पन्जाब किंग्स जो है वह टोसहीं करके फिल्डिंग करने का फैसला लिया था और फर्स इनिंग में बैटिंग किया था RCB ने और बैटिंग करते हुए 205 रन बनाए दो विकेट के नुकसान पर टोटल 20 ओवर खेला था गाईज वही सेकेंड इनिंग में पंजाब किंग्स ने चेज करते हुए 208 का रन बनाया 5 विकेट के नुकसान में और केवल 19 ओवर में मैच को विन कर लिया चेसिंग करते हुए वही सेकेंड मैच की अगर बात करें यहाँ पर तो वो हुआ था केके आर कोलकाता और बैंगलूरू के बीच में मतलब दोनों ही मैचेज में यहाँ पर दोनों मैच में आरसीबी का ही दोनों मैच हुआ वहीं पर बैंगलूरू ने यहाँ पर फिल्ड करने का उप्शन चूज किया फरस्ट इनिंग में जो बैटिंग किया फरस्ट इनिंग में बैटिंग करते हुए 128 रन का स्कोर बनाया 10 विकेट के नुकसान पर पूरे 20 ओवर गाईज खेले वहीं बात करें घाइस यहाँ पर अगर दोनों मैच में फिरस्ट इनिंग में बात करें पर वहीं बात करें वहीं पर पिछ प्रीडिक्ष्ण की then guys I expect that this match will be scoring 160 to 180 but falls of wickets will be around 12 to 14 guys दोस्तों अगर आपको मेरा ये analytical analysis वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को like जरूर करें और अगर आप इस channel पो नए है तो channel को भी subscribe कर ले साथ में bell के icon को all पे set कर दे ताकि जब भी मैं in future video डालू तो आपको notification सबसे पहले मिले और आप अपना बेहतरीन team create कर पाऊ वीडियो देखने के बाद आप आए चलते हैं guys team comparison की तरफ क्योंकि दोस्तों grand league की team बनाने के लिए हमें दोनों teams का comparison करना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि team comparison से हमें team combination बनाने में मदद मिलती है team comparison से हमें पता चलता है कि आज हमें one sided team बनाना है या फिर एक balance team लेकर चलना है क्योंकि तो चलिया आज हम बताते हैं आपको दोस्तों इन दोनों teams के players के performance पर नजर रखते हुए दोनों team का comparison करते हैं तो अगर दोनों team के head to head record की बात करें दोनों teams के आपस में जितने match खेलें उसकी बात अगर करें दोनों teams ने आपस में 25 match खेले हैं जिसमें से Mumbai Indians ने 13 को win किया है वही राजस्थान ने 10 को win किया है और एक match no result रहा है guys लेकिन ये बात उतना माईने नहीं रखता क्योंकि IPL के हर season में प्लेयर जो है वो exchange होते रहते हैं आपस में कोई player का भी Mumbai Indians की तरफ से खेलता है तो वो अगले season में क्या होता है चन्ने की तरफ से खेलने लग जाता है तो ये head to head उतना माईने नहीं रखता तो अब बात करते हैं guys Mumbai Indians के top order की तो यहाँ पे देखें तो Mumbai Indians के top order में इशान किशन, सुरिकुमार यादव जैसे inform player available है वही राजस्थान के top order में यशास्षिवी जैसवाल, देवदत पडिकल जैस और जौस बटलर जैसे players available है guys तो दोनों के top orders को अगर देखें तो यहाँ पर दोनों के top orders जो है वो strong दिखाई देते हैं अब बात करते हैं guys अगर middle order की तो Mumbai से ज़्यादा strong यहाँ पे आपको राजस्थान का middle order दिखता हो नज़र आएगा क्योंकि राजस्थान के पास संजू सैमसन और हिट मायर जैसे inform खिलाड़ी हैं वहीं बात अगर करें balling department की तो balling department में राजस्थान के पास जहां Trent Bolt या जुरवेंदर चाहाल जैसे players world class baller available है वहीं पर अगर बात करें तो Mumbai के पास जस्पृत बुमरा, Morgan आश्विन जैसे खिलाड़ी हैं तो दोनों टीमों का player analysis करते हुए guys हमने पाया कि दोनों टीम्स जो है वो balance team है और हमें आज की fantasy में आज का जो team ही लगाना है वो एक balance team बना कर हमें खेलना चाहिए बात करें guys अगर team preview की तो guys Mumbai Indians are coming their first match losing to Delhi capitals so maybe he will change something in his playing 11 if there is a change there will be high chances of Suryakumar Yadav playing in place of Unmolpreet Singh guys Mumbai Indians जो है guys वो Delhi capitals से अपना पहला match हार के आ रही है so maybe हो सकता है कि वो अपने playing 11 में यहाँ पे changes करता हुआ दिखे और वो जो changes हो सकता है guys वो हो सकता है Suryakumar Yadav उतको वो Unmolpreet Singh के जगा पे वो खिलाए वही अगर एक जलक देखे यहाँ पर टॉप ओटर बैट्समेन की guys तो यहाँ पर रोहिष शर्मा है इशान किशन है जो बहुत तगड़ापारी खेले थे पहले match में Mumbai Indians के और उसके बाद है Suryakumar Yadav वही middle order की अगर बात करें यहाँ पर तो तिलक वर्मा है किरेन पॉलाड है और टीम डैविड जैसे प्लेयर यहाँ पर दिखते हैं वही अगर पेसर्थ की बात करें guys यहाँ पर तो यहाँ पर देखने को मिलता है जस्परित बुमरा और टीम मिल्स guys spinner में यहाँ पर मौरगन आश्वीन देखने को मिलता है साथ में जान लेते है guys यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स के टीम प्रिविव के बारे में तो guys राजस्थान रॉयल्स has worldwide spinner like चहाल एंड आश्वीन राजस्थान रॉयल्स के पास guys और देवदत पाडिकल यैसे बैट्समन देखने को मिलते हैं वहीं साथ में मिडल ओडिकी बात करें संजू सैमसन ने यहां पर शिम्रॉन हिटिमाएर है और इसके बाद रियान प्राग यहां पर देखने को मिलते हैं पेसर सा तोनों हे टीम से दूतरे पर बैलेंस नजर आता है यहां मुंबई इंडियन से थोड़ा ज्यादा confidence बनेंगे राजस्थान रॉयल्स तो आप देख लेते हैं गाइस प्लेइंग 11 को दोनों टीम के स्टैट्स को जानते कि कौन सा प्लेयर कैसा परफॉर्म कर रहा है अब बात करते हैं वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की यानि प्लेइंग 11 की गाइस तो यहां पर मुंबई इंडियन के प्लेइंग 11 को देखे तो से इंपॉर्टेंट बात गाइस की अभी तक सबसे पहले नंबर पर है गाइस रोहिष चर्मा राइट हैं टेकनिकल बैट्समें है गाइस आई पील में 31 की आवरेज से खेलते हैं लास्ट के दो सीरीज में इंडिया वर्सिस स्रिलंका और इंडिया वर्सिस वेस्टेंडिस में परफॉर्म नहीं कर पाये थे लेकिन आपको अच्छा पारी खेलता हुआ नजर आये बैटिंग सेक्शन में यह कैप्टेंशी के सबसे सेफ च्वाइस हो सकते हैं अगर सेकेंड इनिंग में बैटिंग आये तो आप अपने टीम में इसे कैप्टेंड जरूर बनाए क्यूंकि तब इसके परफॉर्म करने के चां चांसे लेस देन है जिस तीम में आप रोहिष शर्मा को कैप्टेंड बनाए उसमें इसे ड्रॉप कर दे क्यूंकि आप इसे ड्रॉप करते हैं और यह फ्लॉप होता है तो सोचे कि कितने लोग इने कैप्टेंड बनाए होंगा और आप ड्रॉप करते हैं तो यह फ्लॉप ह hitter batsman रहे हैं guys और 3 number पर आते हैं चुकी जैसा कि देख सकते हैं last के 5 match में इन्होंने दो बार dream team के ये member भी रहे हैं पिछले match में ये नहीं खेले थे इस match में उमीद है कि खेले और 3 number पर खेलने आते हैं most happy के रहेंगे क्योंकि 3 number का खिलारी T20 के format में mostly अच्छा करता हुआ दिखता है grand league के captaincy के अच्छे choice हो सकते हैं खासकर first inning में guys अगले player की बात करें यहाँ पर guys तो अगले player हैं यहाँ पर तिलक वर्मा तिलक वर्मा की बात करें guys talented batsman है last के 5 match में तीन बार यह dream team का member रह चुके हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस team में आप Mumbai इंडियन के एक top order को रख रहे हैं उसमें आप जरूर प्रेफर करें खासकर first inning में क्यूंकि तब इसे opportunity होगी और यह ऐसे बल्ले बाज है जो opportunity का भरपूर फायदा उठाते हैं guys बैटिंग section में यह dream team का member बनता हुआ दिखाई दे सकता है अब next player की बात करें guys यहाँ पर तो next player है यहाँ पर किरन पोलाड guys right hand batsman है अपने 5 matches में दो बाद dream team के member रह चुके हैं second inning में आप इसे अपने team में prefer करें क्यूंकि कई बार यह match winning knock खेल जाते हैं जब team को run की जरुवत होती है तब इसे भेजा जाता है आप इसे उस team में रखें जिस team में आप टोरेंट बोल्ट को captain बना रहे हो अगले player guys team David है जो की right hand batsman है बहुत जबरदस हीटर है PSL में अच्छा perform करें आ रहे है PSL में शुरुवात के कुछ matches में अच्छा नहीं किये लेकिन 2-3 match के बाद अपने form में back कर लिया था इन्होंने उस team में इसे जरूर रखें जिसमें आप मुंबई के batsman को captain नहीं बना रहे हो आप उस team में भी इसे prefer कर सकते हैं जिसमें आप राजस्थान के baller को captain बनाएं रहरा कर यह impact वाला perform कर देते हैं बैटिंग ओडर काफी नीचे है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं वैसे ही 160 के strike rate से guys खेलते हैं तो GL के लिए एक अच्छा pick साबित हो सकते हैं अगले player है guys यहाँ पर डैनियल सैंस जो की अच्छे player है कुछ ball भी खेल जाये तो अच्छा खासा point दे कर जा सकते हैं और rounder section में एक must have pick साबित हो सकते हैं खास कर जब first inning में balling आये तो क्यूंकि तब यह 17 और 9 और डालते हुए नसर आएंगे उस team में इसे जरूर आप रख पी extra pace के लिए famous हैं और अपने कोटे का 4 over balling भी कराते हैं यहाँ पर देख सकते हो last match में भी यह balling कराके 83 points दिया था और dream team के member भी रहे balling section में जिस team में आप team mils को drop कर रहे हैं उसमें आप इसे रख सकते हैं इसे आप उस team में जरूर रखे जिसमें आपने राजस्थान की top order को prefer किया है next player है guys time mils extra pace generate करते हैं और variation इनका अच्छा है अपने balling में wave का इस्तमाल करते हैं जो pace बहुत अच्छा करते हैं cuts का भी अच्छा खासा इस्तमाल करते हैं लेकिन last के 5 match में यहाँ पर अगर देखे तो अच्छा perform नहीं कर पाया थे balling section में GL के अच्छे pick साबित हो सकते हैं guys अब अगले player है guys यहाँ पर जस्परित बुम्रा इस खिलारी को कौन नहीं जानता है death over specialist है recently अच्छे form में है लेकिन पिछले match में इनकी balling जो है वो पिट गई थी बड़े खिलारी है तो यह back कर सकते हैं इस match में जैसा कि आप देख सकते हो last के चार match में last match को छोड़के तीन बार dream team के यह member रह चुके हैं आप इसे second inning में balling आया तो captaincy भी दे सकते हैं क्योंकि first inning में run का pressure नहीं होता है तो batsman अच्छे baller को आराम से खेल जाते हैं लेकिन second inning में अगर इसकी team इसका team अच्छा run बना लेती है तो pressure वाले situation में इसके विकेट लेने की chances बढ़ जाते हैं जिस team में आप मुंबई के top order को captain बना रहे हैं उस team में आप इसे जरूर अपना voice captain बनाए बगले प्लेयर हैं यहाँ पर M. Ashwin Morgan Ashwin जो की देख सकते हैं आप अपने IPL करिये के 35 match में यह 28 विकेट ले चुके हैं उतने विकेट टेकर बॉलर तो नहीं है लेकिन recently in form है और पांच मैच में चार बार dream team के member भी रह चुके हैं जैसा के देख सकते हैं लास्ट मैच में भी 68 पॉइंट देके यह dream team के member रहे हैं अगर first inning में बॉलिंग आया तो इसे अपने team में जरूर रखके यह GLP साबित हो सकते हैं अब guys Mumbai Indians के पहले मैच के थोड़ा सा balling के analysis यहाँ पे देख ले तो यहाँ पे देखें पहले मैच में कौन-कौन सा baller जो है कितना ball फेका है तो Daniel Samms 4 over ball फेके थे 57 run दिये उसके बाद 1 विकेट नहीं ले पाया थे जस्पृत गुमरा जो है 3 over और 2 ball फेके थे 43 run दिये एक भी ने दिया था टाइमल मिल्स की बात करें तो वह एक विकेट ले पाये थे 3 over फेकने के बाद 26 run दिया था मुंबाई इंडियन्स के opener baller की यहाँ पे बात कर ले तो open baller यहाँ पे Daniel Samms है जस्पृत बुमरा है डेथ होवर की बात करें तो डेथ होवर में balling यहाँ यहाँ पे Daniel dream team के हिस्सा भी रहे है बैटिंग पीच के एक धमागेदार खिलाड़ी है अच्छी बात यह है कि यह inform player भी है mostly ऐसे विकेट पर अच्छा perform करते हैं सो की player हो सकते हैं अगले player की बात करें यहाँ पे गाईस तो यशश्वी जैसवाल है left-hander batsman है IPL के 13 match में अपने 289 run इनों अब यह आपको बता है मगर opening आएंगे तो opportunity होगी left-hander है और batting wicket पर generally left-hander अच्छा inning खेल जाते हैं guys next player guys यहाँ पर यह देवदत परिकल left-hander batsman है last के 5 match में एक में अच्छा खेला है generally यह 20-30 run बना के दे देते हैं और 3 number पर बिंसन होंगे तो must happy रहेंगे क्योंकि T20 में 3 number का खिलाडी जो है वो mostly अच्छा perform कर जाता है की player साबित हो सकते है guys last के 5 match में दो बाट dream team के भी member यह पर Sanju Samson अच्छे hitter है और recently भी अच्छा performance किया है कभी-कभी impact वाले inning खेल जाते हैं last के 5 match में जैसा कि आप देख सकते हो तीन बाट dream team के भी member रहे हैं last match में भी यह dream team के member रहे हैं और wicket keeping से भी अच्छा points दिलवा सकते हैं क्योंकि राजस्थान की team में world class baller है तो wicket keeping section में यह एक बढ़िया pick साबित हो सकते हैं अगले player है guys यहाँ पस शिम्रॉन हिट माहर left-hander batsman है guys hard hitting batsman है recently 5 matches में guys तीन बाट dream team के member भी रहे चुक है और last match में भी 70 points देके यह dream team के member रहे हैं अगर इसकी batting आती है और यह 3-4 over खेल गया तो आपको अच्छे खासे points दिलवा कर चल अगर आपको इस team में 4 main baller दिखे तो आप इसे अपनी team में रख सकते हैं क्यूंकि तब यह एक 2 over की balling भी कर सकते हैं guys अगले player है guys यहाँ पर नाथन कोल्टर नाइल अपने IPL career के 37 match में बिरासी रहन और 48 wicket ले चुके हैं लास्ट के 5 match का record अगर इनका देखे तो एक बाट dream team के भी member रह चुके हैं अच्छे baller है guys पिछले match में यह perform अच्छा नहीं कर पाये थे और out of form है तो हो सकता है कि इसमें यह अपनी वापसी करे तो यह भी एक बढ़िया pick हो सकते हैं अगले player है guys यहाँ पर रवी चंदरन आश्वीन वर्ल्ड क्लास spinner है wicket taking baller है guys अपने IPL career में 167 match में 456 और 145 विकेट ले चुके हैं लास्ट के पांच मेंच के चार बार dream team के member भी रह चुके हैं भले ही last match में यह ना चले हो लेकिन अच्छी बात यह हैं तो आपके लिए यह must have pick हो सकते हैं अगले player की बात करें guys यहाँ पर ट्रेंट बोल्ट है guys अपने IPL career के 54 match मे अगर performance इंका देखे तो तीन बात dream team के member भी रह चुके हैं पिछले match में भी 78 points देके अच्छा खासा यहाँ पर dream team के member बनते हुए नजर आए अपने extra pace के लिए famous है guys line late में balling कराते हैं recently good form में and opponent के साथ भी इनका record जो है वो अच्छा है अगर first inning में balling आया तो captaincy material है guys अब next player की बात करें guys यहाँ पे तो प्रसिद कृष्णा है guys right time medium है गाइटरा pace और cutter का use करते हैं swing ball और यॉर्गर के लिए बहुत जादा पर चली थे guys और death over में भी balling करते हैं तो एक good pick हो सकते हैं यह अपने IPL career के 34 match में 30 wicket ले चुके हैं पिछले match में भी dream team के member रहे हैं और last के 4 match में देखें तो एक बार dream team के यह member रहे हैं death में भी balling कराते हैं तो एक good pick हो सकते हैं guys अगले player की बात करें guys तो वह है यह जविंदर चाहाल अपने IPL career के 100 match में 149 wicket ले चुके हैं last के 5 match में यहाँ पे देखें तो पांचों match में dream team का member बनता हुआ नजर आये हैं पिछली match म भी 95 points देके dream team के member रहे हैं second inning में balling आये तो आप इसे voice captain भी बना सकते हैं guys तो यह थे कुछ guys playing 11 दोनों teams के जाल लेते हैं guys यहाँ पे राजस्थान के balling section के बारे में तो यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट जो है वो पहले match में guys 4 over ball कराये थे IPL के पहले match में जो अभी एक match हो प्रसिद कृष्णा की तो वो भी 4 over फेके थे 16 रन दिया था और दो विकेट इनको भी मिला था नाधन को इल्टर नाइल की बात करे तो यहाँ पे guys 3 over वो ball फेके थे 48 रन उनको पढ़ गया था लेकिन अपना घाता विकेट में वो नहीं खोल पाये थे next player की बात करे तो पर आकी बात करें guys तो उन्होंने एक over फेका था सिर्फ 14 रन लिये थे तो उन्होंने एक over फेका था 14 रन दिये थे यहाँ पर और उनको भी कोई विकेट नहीं मिल पाया था उमीद है guys आपको यह मेरा एनलडिकल वीडियो पसंद आया होगा and once again I want to remind you कि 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 किसी भी पेट पर आपको जाना है तो मेरे link के थूरी जाना है या फिर आपको exactly वह पर देखना है कि कौन सा username है एकड़म exact वह username है तब ही आपको उसमें join करना है that's it for today's video guys I'll see you in the next one Bye Bye